bihar poltics में रोज नए नए एक्सपेरिमेंट देखने को मिल रहे हैं और इसमें सबसे बड़ा नाम Prashant Kishor का सामने आ रहा है। क्या होगा Prashant Kishor का? 2025 के विधानसभा चुनाव में Prashant Kishor वोटकटवा बनकर के रह जाएंगे या फिर बड़ा खिलाड़ी बनकर के उभरेंगे? क्या कुछ होगा उनका, इस पे चर्चा करने के लिए हमारे editor in chief Gyaneshwar Gautam ji मौजूद हैं। आइए जानते हैं इन्हीं से। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद पुरुषोत्तम।
Prashant Kishor bihar poltics में राह का रोड़ा साबित हो रहे हैं। जो पुराने दल हैं उनके लिए बड़ा चैलेंज होते जा रहा है कि Prashant Kishor को अब कैसे इतना बड़ा जो है, उम, संगठन, एक करोड़ लोगों का संगठन बनकर के तैयार हो रहा है, अब इसको मात कैसे दे, ये गहन चर्चा का विषय हो गया है और पुराने दलों के लिए मानसिक तनाव की स्थिति उत्पन्न हो गई है। ऐसे स्थिति में Prashant Kishor का क्या होगा 2025 के चुनाव में?
देखिए पुरुषोत्तम, एक बात मैं आपको बताऊं कि अभी पिछले दो दिनों से मैं चंपारण के विभिन्न इलाके के दौरे पर था और जो लोगों से फीडबैक सामने आया, क्योंकि बिहार की जो जनता है वो राजनीति में बड़ी मुखर है, है ना, और इसीलिए मैं आपको बताऊं कि बिहार को एक्सपेरिमेंट की धरती कहते हैं।
हम्म।
यहाँ तमाम तरह की जो स्थितियाँ पैदा होती हैं, तमाम तरह के जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, उस एक्सपेरिमेंट के लिए बिहार एक बड़ा मजबूत प्लेटफॉर्म है।
हम्म।
देखिए, Prashant Kishor एक बड़े रणनीतिकार हैं, इसमें कहीं कोई दोराय नहीं है।
नहीं।
और 2014 के चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में जिस तरीके से मोदी को प्रोजेक्ट करके उन्होंने प्रधानमंत्री बनाया, उसके बाद लगातार कई दलों के साथ उनके संबंध रहे।
हम्म।
आ, हिंदुस्तान का कोई कोना मुझे नहीं लगता है कि बचा होगा जहां Prashant Kishor ने वहां के राजनीतिक दल के साथ काम नहीं किया और सत्ता में उनकी भागीदारी को भी सुनिश्चित नहीं किया, चाहे वो ममता बनर्जी हों, जगनमोहन रेड्डी हों, स्टालिन हों, कई तरह के और भी, पंजाब, दिल्ली, हरियाणा, जो भी है हर जगह, इवन इवन बिहार में भी नीतीश कुमार के साथ भी उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से काम किया।
नहीं किया। हम्म, पंजाब, दिल्ली, हर एक जगह। हम्म, इवन बिहार में भी सात निश्चय योजना।
हालांकि मुझे लगता है कि उसी काम करने के क्रम में मुझे लगता है कि राजनीतिक महत्वाकांक्षा जो है वो प्रशांत Prashant Kishor की राजनीतिक महत्वाकांक्षा बढ़ी और दूसरा नीतीश कुमार और Prashant Kishor के बीच में ईगो की लड़ाई प्रारंभ हुई, क्योंकि आप देखेंगे कि Prashant Kishor जितना मुखर विरोध नीतीश कुमार का करते हैं उतना वो किसी दूसरे राजनीति राजनीतिक दल का नहीं करते हैं।
Prashant Kishor की बढ़ी। जी जी। जी।
मोदी के प्रति उनका सॉफ्ट कॉर्नर आज भी दिखता है और ये हम लोगों ने पिछले चुनाव में महसूस भी किया। उनको ये खूब अच्छे तरीके से पता था कि बीजेपी का सीट बढ़ने वाला नहीं है, अपनी अपने बूते पर बीजेपी मेजोरिटी में नहीं आ रही है, लेकिन बावजूद इसके उन्होंने एक मैंडेट देने की, एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि बीजेपी अपने बूते पे 303 प्लस जा सकती है।
नहीं आए थे, हाँ। तीन सौ तीन प्लस। हम्म, ये एजेंडा था,
ये ये एजेंडा था, एक नैरेटिव सेट करने का प्रयास था और उस प्रयास में प्रशांत जी मुझे लगता है फेल कर गए।
प्रयास था। हम्म,
लेकिन अभी जो मैंने उन इलाकों का दौरा किया जहां से Prashant Kishor की पदयात्रा निकली है, तो बड़े चौंकाने वाली स्थिति पुरुषोत्तम पैदा हो रही है, दिख रही है। Prashant Kishor का जो करंट है आज की तारीख में जितने राजनीतिक दल हैं उन सबों से ज़्यादा बेहतर है। ये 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 देखिए, कारण कनेक्टिविटी है।
कारण क्या है? अच्छा, पद यात्रा
देखिए आप, आप पदयात्रा पदयात्रा का लाभ आप देखिए कि महसूस किए होइएगा आपने किया होगा कि राहुल गांधी की पदयात्रा हुई और राहुल गांधी की पदयात्रा से उनको इतना लाभ हुआ कि उनचास से निन्यानवे पर पहुंच गए।
निन्यानवे
Prashant Kishor चूंकि एक बड़े राजनीतिक खिलाड़ी हैं, बड़े रणनीतिकार हैं, उन्होंने देश की जनता का नब्ज बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है, टटोला है, पढ़ा है।
टटोला है।
इवन कि आपको बता दें कि Prashant Kishor ही वो शख्स थे जिन्होंने नीतीश कुमार और लालू यादव दोनों को एक मंच पर लाके 2015 का चुनाव करा दिया।
हम्म
ये ये पूरा पूरा का पूरा क्रेडिट, ये पूरा का पूरा क्रेडिट Prashant Kishor को जाता है।
Prashant Kishor
नहीं तो नीतीश जी किसी स्थिति में आरजेडी के साथ नहीं जाते और वो एक्सपेरिमेंट भी इनका सफल रहा। तो अब आप ये समझिए कि नीतीश कुमार की जो राजनीति है वो राजनीति हमको लगता है कि वो अपनी अंतिम पारी खेल रहे हैं। हालांकि नीतीश जी भी बड़े सुलझे हुए राजनीतिज्ञ हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
नहीं
लेकिन पूरे हिंदुस्तान में आप ये मान लीजिए, तय मान लीजिए कि अकेली पार्टी है jan suraj जो अपने एक करोड़ सदस्यता माने सदस्यों के साथ, कार्यकर्ताओं के साथ वो अपनी टीम खड़ी कर रही है।
कार्यकर्ताओं के साथ।
इतना बड़ा जो माने फॉलोअर बेस है, सदस्यता है, वो किसी दल के पास नहीं है।
मतलब इस तरह की प्रक्रिया किसी दल ने वो अपनाई ही नहीं।
किस, किस, किस आप आपको बता दें कि सबसे बड़ा दल भारतीय जनता पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी के पास भी मुझे लगता है बिहार में छियासठ लाख या सत्तर लाख के करीब में उनके एक्टिव वोटर्स हैं, एक्टिव मतलब कार्यकर्ता हैं, सदस्य हैं।
वोटर कार्यकर्ता है।
और अब पहली बार अपना राजनीतिक दल बनाने के पहले Prashant Kishor ने पदयात्रा के माध्यम से लोगों से जो अपनी कनेक्टिविटी क्रिएट की, उसमें एक करोड़ लोगों के साथ पार्टी का निर्माण हो रहा है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और देखिए, हम लोगों ने इसके पहले चर्चा भी की थी कि Prashant Kishor की भूमिका क्या रहेगी, वो वोटकटवा बन के रह जाएंगे या कुछ और स्थिति पैदा हो सकती है। लेकिन जिस तरीके से Prashant Kishor का ग्राफ चल रहा है, जिस तरीके से Prashant Kishor आज की तारीख में हर यूट्यूब चैनल पे छाए हुए हैं, लोगों के प्रति, लोगों के मन में Prashant Kishor के प्रति एक विश्वास जगता हुआ दिख रहा है। और ये आने वाले समय में मजबूत खेल कर दे, मजबूत खिलाड़ी Prashant Kishor को बना के बिहार की राजनीति में उतार दे तो अतिशयोक्ति नहीं होगी।
243 सीट है विधानसभा का और Prashant Kishor की जो तैयारी है उनका कहना है कि हम दो सौ तैंतालीसों सीट पर चुनाव लड़ेंगे। ऐसी स्थिति में 2025 का विधानसभा चुनाव होता है और वो 20, 25, 30 सीट अगर जीत जाते हैं, 10-5 जीत जाते हैं, तो फिर वो क्या करेंगे, किसके साथ जाएंगे, उनका रोल क्या होगा?
नहीं, एक चीज आप ध्यान में रख लीजिए पुरुषोत्तम, Prashant Kishor पूरी ईमानदारी से चुनाव लड़ेंगे तो Prashant Kishor 10, 20, 25, 50 सीट पर नहीं सिमटेंगे।
जी। हम्म।
Prashant Kishor बड़ा खेल करेंगे। और अभी मैं आपको बताऊँ कि दौरे से निकलने के बाद जो मैंने दीवानगी देखी, उस दीवानगी को देखने के बाद ये लगता है कि Prashant Kishor सीधे लोगों के हृदय में प्रवेश कर चुके हैं।
कर रहा
जिन जिन इलाकों में उनकी यात्राएँ अभी, हालाँकि अभी और भी जगहों पे हमारी यात्रा होगी और अभी और भी जगहों से हम फीडबैक लेंगे, लेकिन Prashant Kishor का जो खेल है वो खेल आज की तारीख में देखिए जातिगत स्तर पे उसको उनको डैमेज करने का प्रयास किया जाएगा, लेकिन जातिगत स्तर पर डैमेज करने के बावजूद भी Prashant Kishor डैमेज इसलिए नहीं होंगे कि उन्होंने सारे दल के लोगों के साथ, सारे सारे जाति के लोगों के साथ उन्होंने एक ऐसा सामंजस्य अपना बनाया है। मैं मुझे आश्चर्य होता था कि मैं कुछ पासवान जाति के लोगों से मिला, ठीक है, तो पासवान जाति के जो लोग हैं वो भी Prashant Kishor को लव करते हैं।
मतलब Prashant Kishor का लिंकेज बहुत तगड़ा है।
Prashant Kishor का लिंकेज बहुत तगड़ा है और Prashant Kishor की जो कनेक्टिविटी है, खास करके उनके जो साथ काम करने वाले आईटी सेल के जो वर्कर्स हैं, वो वर्कर्स का जो काम करने का तरीका है वो तरीका बहुत ही प्रभावशाली है और उसका प्रभाव लोगों के बीच में दिख रहा है। इसलिए खेल Prashant Kishor 2025 के चुनाव में अवश्य करेंगे, ऐसा अब प्रतीत हो रहा है। और आज के तारीख में मैं आपको बताऊं कि देखिए अभी तो चुनाव अगले साल होना है, हालांकि नीतीश जी की तैयारी है कि चुनाव हम इसी साल करा दें, और नीतीश जी की घबराहट भी सबसे ज़्यादा Prashant Kishor को लेकर ही है।
तेजस्वी यादव
भारतीय जनता पार्टी को भी घबराहट है, तेजस्वी यादव को भी घबराहट है। अब
तेजस्वी यादव का जो यात्रा है वो प्रभावित करेगा या नहीं?
देखिए तेजस्वी यादव की जो यात्रा है ना, उस यात्रा वो यात्रा पंद्रह तारीख से शुरू होने वाली थी, है ना, अभी शायद शुरू नहीं हुई है।
हाँ, कुछ जगह गए थे लेकिन अभी हाँ,
कुछ कुछ जगह जगह गए थे। लेकिन एक बात आप सबको समझने की जरूरत है, जिस तरीके से Prashant Kishor की पदयात्रा प्रारंभ हुई उस तरह की पदयात्रा तेजस्वी कर ही नहीं सकते हैं, होगा ही नहीं।
होगा ही नहीं।
क्योंकि Prashant Kishor, देखिए हम आपको बता रहे हैं ना, Prashant Kishor ने एक नैरेटिव सेट करने का प्रयास किया और वो नैरेटिव बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सफल होता बाजार में दिख रहा है। मैं तो मैं तो खुद ताजुब में हूं, है ना, कि आ, इतने बेहतरीन तरीके से Prashant Kishor ने अपने आप को प्रोजेक्ट किया और लोगों के मन में Prashant Kishor के प्रति जो भाव अभी दिख रहा है वो वो भाव मैं प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊं कि, कि वो भाव मोदी के प्रति भी लोगों के मन में नहीं दिखता था, ऐसा महसूस हो रहा है।
मतलब उम्मीद की किरण जो है जगी हुई है। नहीं। Prashant Kishor कितना उनके लिए चैलेंजेबल होगा कि जैसे अभी आपने देखा कि भाजपा में बाहुबलियों बाहुबलियों का जो है अब आना हो रहा है, जदयू में भी बाहुबली लोगों का आना हो रहा है, तो क्या Prashant Kishor भी अपने दल में बाहुबलियों को जगह देंगे और बाहुबलियों को टिकट देंगे?
नहीं नहीं देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता दूं पुरुषोत्तम की, लोग बाहुबलियों को अपने साथ लेके जा रहे हैं और Prashant Kishor एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर के जो लोग हैं उनको लेके अपने साथ जा रहे हैं। एक स्थिति ज़रूर दिख रही है कि लोगों के मन में, खास करके जो जिनके मन में ये इच्छा है कि हमको चुनाव लड़ना है, उनके मन में एक संशय संशय की स्थिति ज़रूर दिखती है कि प्रशांत जी काम हम लोगों से करा रहे हैं, लोगों के बीच कनेक्टिविटी हमारी हो रही है और कल के डेट में टिकट हमारी जगह पे किसी ब्यूरोक्रेट को टिकट दे देंगे, है ना, तो वैसी स्थिति में हम क्या करेंगे। तो ये एक सामंजस्य मैंने मैंने असामंजस्य।
ब्यूरोक्रेट की जो बात है बिहार में, मैंने देखा है बहुत सारे ब्यूरोक्रेट चुनाव लड़ने आए लेकिन पहली बार में सफलता हासिल नहीं कर पाए।
देखिए, एक बात मैं आपको बताऊं, उसके पीछे कारण है कि जो भी ब्यूरोक्रेट आए वो सफलता उनको इसलिए नहीं मिली कि उनके साथ कोई स्ट्रेटेजिस्ट नहीं था। वो दल विशेष के साथ थे, वो कभी भारतीय जनता पार्टी के साथ लड़े, कभी नीतीश जी के साथ गए, कभी आरजेडी के साथ, तो खैर बहुत कम लोग गए, लेकिन कुछ लोग आरजेडी के साथ भी गए।
अच्छा।
तो इन सब लोगों का जो राजनीति का आधार है, तो वो आधार कहीं ना कहीं कास्ट के लाइन पे चलता है, हिंदुत्व के लाइन पर चलता है। Prashant Kishor ने एक अलग नैरेटिव सेट किया है और वो जो नैरेटिव है, वो नैरेटिव ये बताता है कि हर दल के लोग, जैसे Prashant Kishor ने खुलेआम कहा कि मेरी सरकार अगर बनती है तो पंद्रह मिनट में शराबबंदी खत्म कर दूंगा।
हम्म, कहा उन्होंने एक निजी चैनल पर इंटरव्यू में।
कहा कहा एक न्यूज चैनल के इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मैं पंद्रह मिनट में खत्म कर दूंगा।
जी।
मैं इसलिए खत्म कर दूंगा कि रोजगार के अवसर अगर हम मुहैया ही नहीं करा सकते हैं, है ना, तो वैसी स्थिति में सरकार चलाने का मतलब क्या रहता है। तो सही बात है भाई, पैसा तो चाहिए। नीतीश जी ने महिला वोटर्स को साधने के लिए शराबबंदी की। आज उस शराबबंदी का खामियाजा स्टेट को इस तरीके से भुगतना पड़ रहा है कि पैसा हमारे पास नहीं है, तो हम दूसरे दूसरे मीन से पैसा कमा रहे हैं, लोगों के ऊपर टैक्स का बोझ बढ़ता जा रहा
नहीं है। अड़तालीस हजार करोड़ रुपया उधार लेने की चर्चा हो रही है, नीतीश कुमार मांग रहे हैं केंद्र सरकार से।
है। केंद्र सरकार से मांग रहे हैं तो है क्या ना कि जब तक आप अपने राज्य को स्वावलंबी नहीं बनाइएगा, राज्य राज्य की स्थिति जब तक मजबूत नहीं होगी, तो पैसा तो आपको कहीं ना कहीं से मांगना ही पड़ेगा और उधार के पैसे से कब तक राजनीति होगी।
जी। हम्म। हम्म, मांगना पड़ेगा।
तो Prashant Kishor, दूसरा क्या है कि Prashant Kishor ने स्ट्रेस मैनेजमेंट के ऊपर जो Prashant Kishor का काम है वो भी एक अद्भुत काम है। जैसे Prashant Kishor का दावा है कि हमारी सरकार अगर बनती है तो जितने भी लोग पलायन करके बाहर जाते हैं उनको बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी। तो एक व्यवस्था Prashant Kishor के मन में निश्चित तौर पे है कि कैसे हम मैनेज करेंगे चीज़ों को और कैसे बिहार का जो औद्योगिकरण है उस औद्योगिकरण को उठा के उसको उत्कर्ष पे पहुंचाएंगे, नए स्टार्टअप की योजनाएं लेके आएंगे ताकि लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले। तो ये एक बड़ी बात है। और दूसरा क्या कि देखिए, Prashant Kishor चूंकि पढ़े लिखे लोग हैं, डाटा के मास्टर हैं, कहाँ से परेशानी है उनको पता है और कहाँ पे हीट करना है ये उनको पता है। तो इसलिए मुझे लगता है पुरुषोत्तम कि 2025 के चुनाव में Prashant Kishor वोटकटवा नहीं, बड़े खिलाड़ी बन के उभरेंगे और अतिशयोक्ति नहीं है कि वो सरकार अपनी बना लें। लेकिन एक बात और भी बता दूं आपको, Prashant Kishor की सरकार भी बन जाएगी तो Prashant Kishor मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे।
नहीं बनेगा। कौन बनेगा?
Prashant Kishor मुख्यमंत्री किसी को बनाएंगे क्योंकि Prashant Kishor की निगाह जो है वो बिहार में एक्सपेरिमेंट है और Prashant Kishor की निगाह बिहार की गद्दी पे नहीं, देश की गद्दी पे है।
अच्छा, देश के।
एक अंतिम सवाल है आपसे, मैंने भी देखा है कि जो Prashant Kishor से लोग जुड़ रहे हैं, जो नेता लोग हैं, जैसे एक ही विधानसभा क्षेत्र से 10-20 ऐसे नेता जुड़ रहे हैं जिन्हें लगता है कि टिकट हमें मिलेगा, वैसे स्थिति में Prashant Kishor के लिए 2025 का चुनाव करना बड़ा आ, मतलब मुश्किल की घड़ी पैदा कर देगा।
नहीं नहीं नहीं, कोई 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 मुश्किल पैदा इसलिए नहीं होगी कि Prashant Kishor का जो मैनेजमेंट टीम है है ना, उस वो मैनेजमेंट टीम है, उसका जो थर्मामीटर है ना, वो थर्मामीटर बहुत प्रॉपर तरीके से लगता है।
अच्छा,
और कौन व्यक्ति समाज में कितना प्रभावशाली है और वो कैसे चुनाव जीत सकता है, कैसे फाइट कर सकता है, इसका आकलन Prashant Kishor के पास जितने भी राजनीतिक दल हैं अभी आ, बिहार में, उन सबों से ज्यादा बेहतर है।
कैसे फाइट कर सकते
तो आप ये मान के चलिए। और दूसरा, उसका जो डाटा बेस है, उसका जो डाटा तैयार उन्होंने किया है, उनके लोगों ने जो डाटा उसका तैयार किया है, उस सारे डाटा के हिसाब से सपोज कीजिए कि एक जगह से 20 लोग हैं और बीसों लोग जब एक साथ बैठेंगे तो Prashant Kishor के पास जो प्रश्नावली होगी उस प्रश्नावली में ही जवाब सबों को मिल जाएगा और कोई विरोध भी कहीं से नहीं होगा।
नहीं करें,
वहीं से कोई एक व्यक्ति चुना जाएगा और चुनने के बाद उसकी आगे की स्थिति पूरी पूरी प्रॉपर तैयारी।
मतलब इसकी प्रॉपर तैयारी हो गई है,
मैं आपको बताऊं कि हमने तो
मतलब किसी तरह का अंदरूनी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा।
किसी तरह का कोई अंदरूनी कॉन्फ्लिक्ट हमको नहीं दिखता है। कुछ लोग हैं अति महत्वाकांक्षी, हो सकता है कुछ लोग जाएंगे, लेकिन जाएंगे तो जाएंगे कहाँ, इसलिए कि प्रशांत जी के साथ जुड़ने वाले जो लोग हैं वो सब पहले किसी न किसी दल को छोड़ के आए आए हैं।
आए हैं तो आप कहाँ जाएंगे, कहाँ जाएंगे, मजबूरी है।
अब तो अब कहाँ अब कहाँ जाएंगे, है ना। तो Prashant Kishor बड़े खिलाड़ी हैं और उनका जो खेल है वो लगभग सफल होता हुआ दिख रहा है,
दिख रहा है। धन्यवाद सर आपका। तो आपने देखा कि bihar poltics में Prashant Kishor का बढ़ता हुआ कद 2025 के विधानसभा चुनाव में एक बड़ा गेम चेंजर होगा और एक बड़ी बदलाव की जो है उम्मीद दिखाई दे रही है। कोई दो राय नहीं है कि Prashant Kishor 2025 में अपनी सरकार बना ले। हालांकि हमारी पैनी नजर रहेगी इस पर, और जब सीटों का बंटवारा होगा, जब कैंडिडेट को घोषित किए जाएंगे, तो हम एक एक सीट का एनालिसिस करके आपको बताएंगे कि वहां से कौन चुनाव जीत रहा है। फिर ये कहना हमारे लिए भी आसान हो जाएगा कि सरकार किसकी बनेगी।
बनेगी बिल्कुल।
धन्यवाद। देखते रहिए Final Post. हमारे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में अपनी राय जरूर रखिएगा।